भारतीय जनता पार्टी रामपुर और आजमगढ़ में हो रहे लोकसभा के उपचुनाव को लेकर पूरी तरीके से कमर कस चुकी है। आ, तमाम जो मंत्री हैं उनकी ड्यूटी लगाई गई है। खुद यूपी सरकार के मंत्री आशीष पटेल जी भी आजमगढ़ के दौरे पे जा रहे हैं। आशीष जी, आ, कितना मुश्किल आपको लगता है आजमगढ़ चुनाव? हालांकि समाजवादी पार्टी कह रही है कि कांटे की टक्कर है और तमाम गंभीर आरोप भी पार्टी की तरफ से बीजेपी पर लगाए जा रहे हैं, कैसे देखते हैं आप?
देखिए, दो हज़ार बाईस के चुनाव में पूरे प्रदेश की जनता ने ये बता दिया है कि माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व वाली डबल इंजन की सरकार पर जनता का पूर्व पूरा भरोसा है और दो सौ तिहत्तर से ज़्यादा सीटें गठबंधन को जिता करके उसने इसका संदेश दिया है। तो आजमगढ़ का उपचुनाव जो है एनडीए जीतने जा रहा है और एनडीए के प्रत्याशी के रूप में दिनेश लाल यादव निरहुआ दो लाख से ज़्यादा मतों से जीतेंगे।
लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि दरअसल ये जो उपचुनाव आजमगढ़ और रामपुर में हो रहे हैं, ये उपचुनाव दो हज़ार चौबीस के ठीक पहले हो रहा है, इसलिए ये सेमीफाइनल की तरफ देखा जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि जो भी तमाम, चाहे अग्निपथ की बात करें या तमाम ऐसे इशू हैं जो कहीं ना कहीं मुश्किल पैदा कर रहे हैं, आपको लग रहा है ऐसा?
देखिए, जो आजमगढ़ का उपचुनाव है या रामपुर का उपचुनाव, एनडीए फिर से जीतने जा रहा है। दो सौ तिहत्तर से ज़्यादा सीटें एनडीए के प्रत्याशी जीते हैं, जो जनता का एनडीए पर विश्वास जता रहा है। रिजल्ट आने दीजिए, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि एनडीए के ऊपर जनता का कितना भरोसा है।
समाजवादी पार्टी के नेताओं ने पूरी ताकत झोंक दी है आ, दोनों ही उपचुनाव जहां पर लोकसभा के हो रहे हैं, आ, इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, ये लोकतंत्र है, सबको चुनाव लड़ने का अधिकार है और समाजवादी नेताओं को पता है कि जनता उनसे पूरी तरह विमुख हो चुकी है और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि दोनों सीटें एनडीए जीतने जा रही है।
बहुत शुक्रिया। यह है यूपी सरकार के कैबिनेट मंत्री आशीष पटेल जो साफ तौर पर दावा कर रहे हैं कि दोनों ही लोकसभा के उपचुनाव आजमगढ़ और रामपुर में एनडीए के जो प्रत्याशी हैं उनकी जीत होगी। कैमरा पर्सन रोशन के साथ Amitesh Srivastava, R nine news, Lucknow.